नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh के केस में छानबीन कर रही एजेंसी सीबीआई की टीम को लेकर एक बहुत ही बड़ी और हैरान कर देने वाली न्यूज़ जो है वो पब्लिक के सामने आ रही है। जैसा कि मैंने आप लोगों को कल ही एक अपडेट दे दी थी जिसमें बताया था कि anil deshmukh के वकील और साथ में ही एसआई लेवल के जो सीबीआई का एक ऑफिसर है उसको भी सीबीआई की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। यानी कि जिसको गिरफ्तार करना था anil deshmukh को, जो कि पिछले काफ़ी टाइम से लगातार न्यूज आ रही थी anil deshmukh को आज गिरफ्तार कर लिया जाएगा, कल गिरफ्तार कर लिया जाएगा, वो तो अभी तक पॉसिबल नहीं हो पाया। यहाँ तक कि सीबीआई अपने ही एजेंसी के ऑफिसर्स को गिरफ्तार करना स्टार्ट कर दी। इसमें अभिषेक तिवारी जिसको गिरफ्तार किया गया है उसको लेकर अब एक बड़ी अपडेट आ रही है जिसमें बताया जा रहा है कि अभिषेक तिवारी को सिर्फ और सिर्फ आईफोन 12 जो है एक गिफ्ट में दिया गया था आनंद दागा के द्वारा, जो कि वकील है anil deshmukh का। इसके द्वारा जो है एक गिफ्ट दिया गया था आईफोन 12 और इसके बदले में जो एसआई है, जो सीबीआई का ऑफिसर है, उसने वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यानी कि 65 पेज का जो वो लीक, अ, इन्फॉर्मेशन थी, जो कि रिपोर्ट थी, उसको जो है anil deshmukh के वकील को दे दिया था। तो आप सोच सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ आईफोन 12 के लिए ये जो अपडेट आ रही है, आप न्यूज़ में कहीं पर भी जाके देख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है कि क्या कोई एक बड़ा ऑफिसर, एसआई लेवल का ऑफिसर है और वो सिर्फ और सिर्फ आईफोन 12 के लिए अपने आप को बेच देगा और सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो कि इतनी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन थी उसको लीक कर देगा, वो भी उसी के साथ में जिसके खिलाफ में ये सारी की सारी इंक्वायरी जो है पिछले काफ़ी टाइम से चल रही है। मतलब कि जो सीबीआई की टीम इतने मेहनत से छः महीने, तीन से चार महीने से लगातार अपनी मेहनत करके छानबीन कर रही है, उसको सिर्फ और सिर्फ कुछ घंटों के अंदर अंदर लीक कर दिया गया। और सबसे बड़ी बात कि इस इन्फॉर्म, इस जो रिपोर्ट बनाई गई है इसमें पूरी तरह से क्लीन चिट दे दिया गया, वो भी anil deshmukh को। जबकि सीबीआई पिछले काफ़ी टाइम से बोलती हुई नजर आ रही थी कि उनके पास सारे के सारे एविडेंस हैं anil deshmukh के खिलाफ में, लेकिन उसके बावजूद भी जैसे ही ये रिपोर्ट लीक हुई उसके बाद काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा था और सीबीआई की भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती हुई थी। लेकिन उसके जस्ट बाद सीबीआई के द्वारा कार्रवाई शुरू कर दी गई और इसमें जिन लोगों ने ऐसा किया था कि वो जो झूठी रिपोर्ट लीक की गई थी उनके खिलाफ कार्रवाई होनी शुरू हुई और उनमें सबसे पहला जो सीबीआई का ही एसआई लेवल का ऑफिसर था वो गिरफ्तार किया गया। बाय the way वो अभी कस्टडी में है सीबीआई की। अब देखते हैं आगे आगे और वो क्या-क्या सच्चाई उगलता है और साथ में ही anil deshmukh का जो वकील है आनंद, वो भी क्या कौन-कौन सी सच्चाई जो है सीबीआई के सामने उगलता है। आपका क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।